कि नमस्कार मैं हूँ शुबम शंकधर आप देख रहे हैं मनी नाइन स्वागत है आपका मनी सेंटर में मेरे साथ ख़बरों के विशलेशन के लिए जुड़ेंगे मनी नाइन के अईटा अंशुमान तिवारी जी सर बहुत स्वागत है आपका धन्यवाद बढ़ा पॉलिश्ट हीरे अमिया से निर्यात करके भेचते हैं कच्छे हीरे मगाते हैं कई नजरियों से ये बाजार हमारे लिए important है बढ़ा रोजगार देनेवाला बाजार भी नजर्यात के लिए important बाजार है इस बाजार को अचानक किया हुआ ये जानेंगे सरकार ने बैंकों से कहा है सरकारी बैंकों से कि एगर डिफॉल्टर्स की संपत्ती आपके पास है तो इसे लिस्ट कीजिए और जल्द से जल्द इसे बेचीए क्यों सरकार इस पर जल्दी कर रही है जानेंगे शुरू हुई अदानी के औरिटर की जांच किस मामले में जात शुरू ही है कौन से ओडिटर की जात शुरू हुई है ये जानेंगे दिन की बड़ी खबर में और दिन की एक सबसे बड़ी खबर होगी भारत का शियर बाजार आज लगातार छटा सत्र है जब बाजार में गिराबट देखने को मिल रही है 19,000 का वो एहम इस्तर जो निफ्टी तोड़ चुका है FIIs लगातार जा रहे हैं Mutual Fund के बाजार में भी छोटे निवेशकों में बेचैनी बढ़ रही है क्या गिरावट की वज़े है कब थमेगा बाजार क्यों विदेशी निवेशक बेच रहे हैं क्या पूरा मसला है ये जानेंगे दिन की सबसे बड़ी ख़बर में और FIIN FLUENCOR पर चला सेवी का चाबुक ये Finance के जो Influencer थे जिने FIIN Influencer कहा जाता है इन पर चेतावनी तो लंबे समय से आ रही थी लेकिन अब पहली बार कारवाही हुई है किस पर कारवाही हुई, कितनी बड़ी कारवाही हुई सेवी ने क्या किया ये सब कुछ जानेंगे दिन की एक और बड़ी ख़बर में लेकिन शुरुबात सोने की ख़बर के साथ गोल्ड के इंपोर्ट पर आयात शुल्क बढ़ने की वज़े से देश में सोने की तसकरी को बढ़ावा मिला है इस साल अपरेल से सितंबर के दौरान इजिंसियों ने करीब दो हजार किलो सोना जब्त किया है जो तसकरी के लिए तसकरी के रास्ते भारत आ रहा था सोने की ये जब्ती पिछले साल के मुकाबले अगर आप देखें तो 43 फीसद जादा है पिछले साल समान अवदी में जितना तसकरी में जब्ती हुई थी उससे ये जब्ती 43 फीसद जादा है सर तसकरी में इतना उच्छाल क्यों شبہ माम طور پر सोना हمیشہ भारत में तसकری मामें बढ़ने के तरह पे सामने आता है जब भी सोने पे इंपोर्ट डूोटि बढ़ाई जाती है हमें याद होगा कि पिछले साल जून जुलाई में सरकार ने आयात रोकने के लिए सोने पर इंपोर्ट ड्यूटी में बढ़तरी की थी यह वो दोर था जब भारत का करेंट अकाउंट डिफसिट बढ़ रहा था और सरकार आयात को नियंतरित करना चाहती थी उस वक्त सरकार ने गोर्ड इंपोर्ट ड्यूटी को करीब 15% तक बढ़ा दिया था जो कि उस दोरा 10.75% थी और इसके बाद से भारत में सोने की तसकरी में बढ़तरी हुई जो ताजे आंकड़े आये हैं सोने की तसकरी के वए बता रहे हैं कि करीब अपरेल से सप्टेंबर के दोरान भारत का खुल आयात 22.25 बिलियन डॉलर रहा है जो कि 10% ज़ाधा है पिछले साल के आयात से और इस की तुलना में में भारत में लगभग 3800 किलोग्राम स्मगर्ड गोल्ड पकड़ा गया है जहां रखने की बात है कि अंकड़ा उस गोल्ड का है जो पकड़ा गया है इसके अलावा वो गोल्ड जो बगएर पकड़े हुए से बाहर चला गया है वो बाजार में पहुँच रहा है और ये बात और भी जरूरी है जथाएं थी जिन पर सिनेमा बनता था फिल्म बनती थी उस दवरान भी यही से थी थी कि जब जब सोना कायात बढ़ता था तो गई रास्तों से सोना तस्तियों कर भारत में आता था अब चलिए हीरे की बजार की तरफ अमेरिका योरोप और चीन में आर्थिक सुस्ती और जैव से बने हीरों की सप्लाई बढ़ने के वजय से पॉलिश्ट डायमेंड की कीमतों में भारी गिरावट देखी जा रही है इस साल नवरातर और दशेरे के दौरान पॉलिश हुए डायमेंड की कीमते पिछले साल के मुकाबले 35 पीसद कम है और 2004 के निचले स्तर पर ही है लेकिन चुकि हीरे का दुनिया में एक अपना ग्राहक बाजार है समर्द लोगों का बाजार है इसलिए हीरा सस्ता होना हीरे की की गुर्वता क्वालिटी और मांग के लिए कजीब सी पराडॉक्सिकल खबर है या अंतर विरोधी असंगत खबर है पर इससे पहले भी क इनको जो अनगड़ हीरे माइन से निकाले जाते हैं और उनको पालिश करके तराश कर दिया जाता उसकी जिए लैप ग्रोन डायमंड और सिंथेटिक हीरों का बाजार भुत तेजी से बढ़ रहा है और अब यह जो औरिजिनल और प्योर हीरे हैं जो कि जिनकी शुधता और और प्योरिटी के कारण जिने बहुत अच्छी कीमत मिलती थी उनका बाजार तोट रहा है तो पहला तो बड़ा शिप्ट यह है कि हीरा अब लगभग उस तरीके की कॉमोडिटी या उस तरीके का प्रोडिक्ट ने उस तरीके की जोलरी आइटम नहीं रह गया है जैसा पहल की खपत कम हो रही है और खास्तावर पर जो मध्यमवर गरुच मध्यमवर के लोग जो इस तरीके के उत्पात खरीते हैं उनके उपर दबाव बढ़ रहा है उसकी वज़े से हीरे की मांग में कमी आया ही है शुबम ने जैसा शुरूरात में कहा कि भारत के लिए हीरे का नि नहीं आपा रहा है और दूसरी चीज़ है कि उसके बने होई हीरों की मांग दुनी के बाजार में कम हो रही है उसकी जगे संथेटिक और लाप ग्रोन डामन्स की मांग बढ़ रही जो सस्ते भी है जादा खूसूरत भी है केंद्रिय वित्मंत्राले ने सरकारी बैंकों को निर्देश दिया है कि लोन डिफॉल्टर्स की संपत्ति को बेचने की गति बढ़ाएं लोन रिकवरी के लिए बेची जाने वाली संपत्ति को बिक्री के लिए मुबाइल एप या नए निलामी प्लैटफॉर्म पर सरकारी बैंकों की करी 5 लाग संपत्तियां हैं जो लोन डिफॉल्टर से जब्त की गई थी अवित्मंत्राले बैंकों को उन सभी संपत्तियों को बेचने की गति बढ़ाने के लिए बोल रहा है इन संपत्तियों में आवासी है residential भी है और commercial दोनों तरीके की संपत्तियां शामिल है सर नीलामी तेज क्यों करने के लिए कहा जा रहा है सरकार की तरफ से एक चीज हमें लगातार देखने में आ रही है यह शुबं की जिनका जो default हुए है बैंकों की जिन्होंने पैसा नहीं दिया है उनसे बैंकों की वसूली ना के बराबर है या तो बैंक रप्सी कोड के तहित जाते हैं और उसके बाद बैंकों को 60%, 70%, 80% हेर कट लेने पड़ते हैं या बहुत सीमित रिकवरी होती है DRT के जरिए या BAD BANK के जरिए अनतता जो भी विकल बचता है BANK कों के पास वह यह है कि जो उन्होंने डिफाल्टर की संपत्ति कुरूप की है जब की है, एसे इसेट को लिया है, उसे बेचा जा सके और ये बड़ी बड़ा हिस्सा है भारत में जो भुतेजी से बैंकों के पास ऐसी समपतियां बढ़ रही है जिके जो डिफॉल्टर से जब्त की गई हैं उनके कर्च के बदले बैंकों ने पोर्टेल भी बनाया है उस पोर्टेल के तहट समपतियां बेची भी जा रही है लेकिन सरकार का दवाव बैंकों पर ये है कि जो उपलब्ध हो सके उसे निकाला जा सके ताकि थोड़ी तो वसूली दिखाई आ सके नैती कुरूब से भी ये करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सरकार हचे महिने बाद देश को बताती है संसद में बताती है कि उसने डिफॉल्टर के इतने लोन राइट आफ कर दी है अफ़ारों में विध्यापन भी आते हैं पर बित्करी थोड़ी सी सुस्थ है क्योंकि गरहक मिलना आसान नहीं होता सरकार ने सरकारी बैंकों से कहा और RBI ने निजी बैंक से क्या कहा कि भारती रिजर बैंक ने निजी बैंकों के लिए गवर्नेंस के नियम और सक्त कर दिये बुद्धबार को RBI ने निजी बैंकों से उनके निदेशक बोर्ड में MD और CEO समित कम से कम दो पून कालिक निदेशकों की मौझूदगी को सुनिश्यत करने के लिए कहा है RBI ने एक सर्कुलर में कहा कि बैंकिंग शेत्र की बढ़ती जटिलता और उभरती चुनोतियों से निपटने के लिए बैंक के लिए एक प्रभावी वरिष्ट प्रवंदन टीम का गठन होना अनिवार है सर ऐसा क्यों कर रहा है RBI बैंकों ने लगातार ये देखा है कि बैंकों की मामले में कई बारे देखा गया है खास्वर से कई इसे प्रवुक बैंक है शुभम जिनमें होल टाइम डायरेक्टर नहीं है प्राइवेट सेक्टर बैंक में दो तक होल टाइम डायरेक्टर नहीं है इंडसिंट बैंक, तमिलनाडू, मैकेलटा, LCSB, टीसीबी, धनलक्षमी, सिटी यूनियन, साउथ इंडियन, ऐसे तमाम बैंक और इनकी सबस्टीरीज है, जहां पर प्रोफेशनल मैनेजमेंट का चैलेंज है, और रिजर्ब बैंक पिछले दो साल से प्राइवेट बैंकों क प्ERबंधन की समस्याँ से उल्चा हुआ है, अलग-अलग तरीके से अलग-अलग तरीके की समस्याया आती, हमने कोटक बैंक में एक समस्या आती देखी, इससे फ़ले एस बैंक में चुनोती देखी, और इसलिए आप держ fund बैंक को दखल देकर एक कहना पड़ रहा है, ऑंवि डिजली की मांग देखते हुए केन सरकार ने आयातित कोईले पर चलने वाले पावर प्लांट को अगले साल जून तक पूरी शम्ता के साथ बिजली उत्पादन करने कानिर्देश दिया हैं। प्लांट्स को 31 अक्टूबर तक पूरी शम्ता के साथ उत्पादन का निर्देश था लेकिन अभी सादेश को 9 महीने बढ़ा दिया गया है। ये मौसम जो आने वाला है अलाकि सर्दियां में थोड़ी बिजली की मांग का होती पर इस बार अगर टेमपरेचर उंचा रहता अलनेनों के करना तो बिजली की मांग भी ज्यादा रहेगी और इसके बाद प्रिचुनाओ बिल्कुल गर्मियों के बीच में और इसलिए आप दो महिनों में भारत से कोईले के आयात के बड़े आर्डर शुरू होंगे जाना शुरू होगी क्योंकि सरकार ने इस पश्टूप से जो कोल बेस प्लांट है इंपोर्टिट कोल बेस प्लांट जिनको का जाता है वो उन्हें पूरी तरह से कोईला आयात करने की छूट दे कोईले का आयात आने वाले छे महिनों में और जादा बढ़ेगा और भारत में बनने वाले बीजी का एक बड़ा हिस्सा आयातित कोईले से आएगा आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबरों की तरफ देश के अकाउंटिंग रेगुलेटर NFRA ने अदानी गुरूप से जुड़ी ओड़िटिंग फर्म EY की सदस फर्म एसर बातली बोई की जांच शुरू की है ये जांच अदानी गुरूप से जुड़े 2014 के एक मामले में शुरू हुई है S.R. Bartley Boy नाम की Auditing firm अदानी गुरुपी पांच कंपनियों का अदानी गुरुपी पांच कंपनियों का काम करती थी इस खबर के बाद गुरुवार को शेयर बादार में अदानी गुरुपी अधिकतर कंपनियों की शेयरों में गिरावट देखने को मिली सरे कौन से मामले की जाच चल रही है अदानी समू की तरफ जाच के अलग-अलग शिकंजे बढ़ रहे हैं इस से पहले कापरेटिफेस मेनिस्ट्री ने जाच शुरू की थी अडानी समू के निवेश की जो बांबे अर्पोर्ट से रिलेटेड था और एक जाच सेबी की तरफ से अलग से चल रही है यह मामला 2014 का है एसर बाटली बाय कंपिनी है जो एवाई आडिटर ग्रूप है उसकी सदसे परम है और इसने अडानी समू की को अपनी सेवाएं दी थी और यह अडानी समू की जो पांच लिस्टेट कंपिनी थी उनके इस्टिटरी आडिटर थे और इन से जिड़ोए स्टार या इसकी कुछ सूतर हिंडनबर की रिपोल्ट से भी जुड़ते हैं कि हिंडनबर समू ने अपनी रिपोल्ट में जब अडानी समू का अपनी रिपोल्ट दी थी हिंडनबर ने यह भी कहा था कि अडानी समू के आडिटर ने कई सारी जरूरी सूचनाओं की जानका कर रहा है दिन के कारोबार में निफ्टी ने 8,860, 8,860 का निचला इस्तर चुआ है मॉंबेस टाक एक्चेंज में सेंसेक्स में आप देखें वहां भी गिरावट है 63,000 के इस्तर के आसपास कारोबार कर रहा है शेर बाजार के सभी इंडेक्स में गिरावट देखने को मिल रही है इस्राइल, हमास, युद्ध की वैसे दुनिया भर के बाजार पे दवावे इसका असर भी कुछ भारती बाजारों पर है जो एक गिरावट का कारण है सर, अंतराश्टी कारण कितने जिम्मेदार आप मान रहे हैं चाहें वो कुरूड की तरफ से देखें, आप युद्ध की तरफ से देखें अंतराश्टी कारणों को आप कितना जिम्मेदार मान रहे हैं भारती बाजार में जिसके बड़े असर हैं अलग जिने हम आज समझने की कोशिस करते हैं सबसे पहला और अंतराश्ट्री अज़े ये है कि पूरी दुनिया में पता है कि महंगाई लंबे समय तक रहने वाली ये ब्याजदरें बहती रहेंगी अमेरिका में ब्याजदरें लंबे समय तक रहेंगी पांच फिस्ती से उपर की बांड डिल्ट पहुँचना जिस पर मलगातार चर्चा करते रहें यूरप के बाज़ारों में बांड डिल्ट उची होना और अभी फिलहाल जो मौझूद महंगाई उसे रहात ना मिलने के कारण अब जो उची का प्रवा है वो पूरी तरे अस्त्विस्त है और निवेशकों को बहतर रिटर्न मिल रहा है भारती शेर बाज़ार से जधा अमेरिका के बांड्स में तो ये तो बेसिक आबिटराज एडवांटेज है आबिटराज जो फाइदा भारती शेर बाज़ार देते थे वो उन्होंने गवा दिया क्योंकि दुनिया में ब्याज़ारे उची हो गई है अब यहां उस एडवांटेज को बहतर करने के लिए केवले की रास्ता है कि भारती रिजर बैंक ब्याज़ार उची करे बढ़ाए जो की संभव नहीं दिखाई देता भारत में ब्याज़ारे पहले से ही जाधा उची है तो एक ये बड़ा फैक्टर है जिस फैक्टर का असर हमें सीधे भारत में विदेशी निवेशकों के रुख पर दिखाई दे रहा है पिछले दो मेने से विदेशी निवेशक लगातार बिकवाली कर रहे हैं वो तो भारती बाजार की अपनी डिफ्ट है अपनी गहराई है और अपने चोटे निवेशकों का असर है कि बाजार इतना नहीं गिरा जितना उसे गिरना चाहिता इस भी क्वाली के बाद पर फिर भी कहा तक समलेगा और इसलिए हम पांच दिन से लगातार गिरावट देख रहे हैं तो पहला सबसे बड़ा फैक्टर है विदेशी निव पेशकों की बेरुखी और जिसके पीछे विश्य धुरूप से आर्थिक और मौद्रिक कारण है सर अगर अर्थवस्ता की बात करें घरेलू बात करें ये तो आपने अंतराश्टी बात बताई बॉन्ड इल्ड का जिक्र किया आपने क्या भारत की अर्थवस्ता पर भी भरोस्ता जो है कुछ डगमगा सा रहा है हाँ दो तीन बड़े फैक्टर हैं देखें कच्छे तेल की कीमतें लगातार उची हैं सरकार की कोई कला कच्छे तेल की कीमतों को कम करने पर नहीं चल सकती पेट्रूली जल की महंगाई भी है भारत में भी महंगाई के लोकर तमाम इधर दर्ग की बातों के बावजूद ये बात तो मुतमईन है कि खाद महंगाई रहने वाली है अनाज का उत्पादन बहतर नहीं रहा है और अगले फसल को लेकर भी तमाम तरीके के सवाल है तो महंगाई को लेकर महंगाई के मौरचे से प्धेशी खबर नहीं है आर्थिक विकासदर को लेकर बढ़ी शम्मतकारिक बढलाओ अगले साल में नहीं दिखाई देने वाला भारत की आर्थिक विकासदर आउसद 612, 66.65 के आस PAS रहेगी तोहारी मौसम में भी उतनी डिमांड नहीं दिखाई दिए केशे प्रिकवरी के संके दिखाई दिए कच्चे तेल की मजबूती विदेशी निवेशकों की निकासी और जो एक महत्वून बाद जो भीतर चीप भात भारती अर्थ सरस्था के बारे में जिन में निवेश के अवसर तो मौजूद हैं और ओवराल जो मार्केट का मैक्र एकोनमिक सेंटीमेंट है जो गीडीपी और मैक्रो सेंटीमेंट है वो बाजार में तेजी के माफिक नहीं दिखाई दे रहा है और इसका एक पहलू ये भी है कि भारती स्टाट मार्केट अभी कि हाल में एक तेजी से बुजर चुका है यह वैलिवेशन भी अच्छे थे तो लोगों को प्राफिट बुकिंग का भी चांस मिल रहा है सर त्योहारों से पहले ठीक पहले आप गिरावट को दूसरे कौर्टर के नतीजे आ रहे हैं हमारे सामने हम देख रहे हैं त्योहारी सीजन में जो अलग अलग तरीके से नंबर आये हैं वो भी हमारे सामने हैं अगर आप स्टील के कंजम्शन का नंबर देखें फ्लाइट का तस्वीर देखें तो आटोमीविल बाजार में चोटी कारों की मांग नहीं है पर लगजरी कारों की मांग बढ़ी हुई है पर जनरली जैसे एफम्सीजी कमपीनियों ने कोई बहुत सावर्धक डिमांड की बात नहीं कही है कुछ ताजें आकले आए जिन्नोंने भारत में कं बड़ी डिमांड की संभावना बंती नहीं दिखाई दे रही है और दूसरी एक और भी चीज़ी है कि महंगाई है बड़ा प्रैक्टर है भारत के तंजम्शन इससे में जो सर सारे लोग सभी लोग विक्तिकर्ट चर्चाओं में भी और अनौपर अनौपर रिक रूप से दिखाई देगी जिसे आई टी सेक्टर फ्लैग बेर सेक्टर था कई तरी की समस्थ से आनोकरियां जा रही है रिविन्यूज में गिरावट है फमसी जी सेक्टर को में कास्ट कट करनी पड़ी है प्राइस कट कटने पड़ने है लेकिन डिमांड आती नहीं दिखाई दे र बड़े पॉजिटिव ट्रिगर ते वहार पर बाजार में बनते नहीं दिख रहे हैं। सिफ निवेशकों ने अपनी सिफ बंद की है। स्मॉल कैप और मिट कैप से जड़े हुए फंड्स में जहां हमने करेक्शन देखा, पहले stocks में correction देखा फिर mutual fund में correction देखा और जब बाजार गिर रहा हो और अच्छा return नहीं दे रहा हो तो mutual fund लाग कोशिश के बाद भी बहुत अच्छा return नहीं दे सकते पर SIP या mutual fund लंबे समय का निवेश है खैरा हुआ सधा हुआ धैरे के साथ किये जाने वाला निवेश है तो इसलिए इसमें तो निवेश बना ही रहना चाहिए पर इसमें बिक्वाली आ रही है उसकी बज़ए है कि बहुत सारे निवेशक mutual funds का इस्तेमाल भी कोई investment के लिए कर दो गुना हो गया हला कि भारत की संभावनाओं ख्रमताओं बचत के आधार पर SIP और mutual fund का portfolio बहुत ही चोटा है बहुत चोटा है लेकिन फिर भी अब यही वो portfolio है जिसने विदेशी निवेशकों की बिक्वाली के बीच में भारती बाजार में कोई बड़ी crash नहीं आने दिय होगा क्योंकि भारती बाजार में अब जब विदेशी निवेशक निकलना शुरू करेंगा रुपए में गिरावट होगी तो रिजर्बेंग की चुनौती शुखम काफी बढ़ेगी इंडोनेशिया को अपनी currency को बचाने के लिए ब्याजदने बढ़ाने पड़ाने कि फिरहाल शोटे निवेशकों को होल्ड करके बने रखना चाहिए मुचल फंड लंबे समय का निवेश है और लंबे समय मुचल फंड के रिटर्न्स हमेशा बेतर ही रहते हैं एक और ख़वर जरूरी capital market regulator सेवी ने शेर खरीदने और बेचने की सलह देने वालों पर शिकंजा कसा है बुद्वार को सेवी ने शेर बादार में एक ऐसे वेक्ति पर प्रतिवंद लगाया है जो खुद को technical chart का बाप कहता था और इसी नाम से social media पर YouTube पर उसके handle भी चलते थे नसीर उद्दीन अंसारी नाम का ये वेक्ति ये भी दावा करता था कि वह सेवी पंजिकरत निवेशक सलाकार नहीं है खुद ही कहता था कि मैं रिजिस्टर निवेशक सलाकार नहीं हूँ लेकिन अपने वीडियो के जरी वे share trading की class लगाता था सेवी ने ये भी कहा कि नसीर उद्दीन अंसारी से 17 करोड रुपे बसूली की जाए सर हम लगातार मनी सेंटरल में cover कर रहे हैं चेताबनी काफी लंबे समय से आ रही थी कि ये जो influencer है इन पर सक्ती की जाएगी की जाएगी ये नई शुरुबात मानी जाए सेवी की तरफ से हाँ जो लोग ये कारेकर लगातार देखते हैं मनी सेंटरल वोने याद होगा कि हम लगातार अपने अलग-अलग कारेकर मानीना इनमें आपको बताते रहें कि ये सारी के तिविधियां आम तोर पर सही नहीं है उचित नहीं है और इनमें अन्ता पंप और डंप जैसे और निवेश्कों को बरगलाने और फसाने की कोशिश की जाती सेवी भी इस पश्टूप से पहरा है उन्हें ये पता है कि वो सच नहीं है और सबकों जो लोग सुन रहे हैं उनको भी पता है कि सच नहीं है शेरों की किमतें ऐसे नहीं बढ़ती ही शेरों में बहुतरी के से दावे नहीं किया जाते कोई भी शेयर आपको अचानक रातो रात माला माले करूर पती बनाने की गैरेंटी नहीं देता चार्ट पढ़कर आप शेयर बाजार का रुख समझ तो सकते हैं पर भविश्वानिया नहीं कर सकते लेकिन इसके बाद भी कोशिश चल रही है पर आप एक है सकते हैं शुबम की देर आयद है, दुरूस्त तो नहीं देर आयद है पर सेवी ने कारवाई शुरू की है तो इससे कम से कम बाकि लोग जो और भी ऐसा काम कर रहें वो इसमें रुकेंगे और अगर नहीं भी रुकेंगे तो जो लोग शेर बाजार में वीडियो देखकर और टेलिग्राम चैनल देखकर और यूट्यूब में चार्ट की भविश्यवानिया सुनकर स्टॉक खरीदें उन्हें तो सतर्क हो जाना चाहिए कि बाजार में क्या हो रहा है और कैसे से भी इ अब डॉलर से ज़्यादा की वेलेशन साफ हो गई अमेरिकी शेर बादार में किसी भी कंपनी के शेर में ये पांच भी सबसे बड़ी गिरावाट है माना जा रहा है कि आर्टिफिचल इंटेलिजेंस के मामले में गूगल की प्रतिदोंदी कंपनी माइक्रोसॉफ उससे आ बारिज हुआ और माइक्रोसाफ्ट के पेटेंट को उसमें आगे भड़त मिली ये दोनों ऐसे क्षेत्रें आई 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 आर्टिफिचल इंटेलिजेंस और क्लाउड कंप्यूटिंग जिन्हें भविश्टी की तकनीके माना जा रहा है और इसको लेकर माइक्रोसाफ्ट गूगल के बीच में तीक ही प्रतिस फर्दा है कि दोनों टेक्नलाजी बाजार की बड़े कंप्यूटिंग आई और माइक्रोसाफ्ट की अर्निंग रिपोर्ट में क्लाउड यूनिट की में बहतर बहुतरी के नतिजे हाल फिलाल में सामने आये थे और यह माना जा रहा है क कि माइक्रोसाफ्ट की क्लाउड यूनिट बहतर ढ़ंग से काम करेगी और इसी बीच में यह यह फायदा माइक्रोसाफ्ट के खाते में गया है अल्फाबेट को गूगल की पारेंट कंपिनी को तगड़ा जटका लगा है आगे बढ़ते हैं मनी सेंटल जटपट की ओड़ कंपनी ने करीब 200 करमचारियों को निक्ति के लिए काफी पहले शॉट लिस्क किया हुआ था लेकिन अभी तक उनको निक्ति नहीं दी गई है करमचारियों की निकति में हो रही देरी के विए से आई टी करमचारी संक्टन ने कंपनी को नोटिस भेज़ा अपनी तरह की कि मामला है कि प्राइविट कंपनी को सरकार नोटिस भेज़री कि आप लोगों को क्यों नहीं रख रहे हैं देश में डिजिटल पेमेंट के लिए UPI की बढ़ती लोग प्रिता ने डेविट कार्ट पेमेंट सिस्टम पर असर किया UPI से लेंदेन लगातार बढ़ रहा है जिस 16,127 करोड रुपे के टांदेक्शन हुए हैं देश में इस साल स्टील की खपत जोरदार तेजी से बढ़ी है इस साल अपरेल से सितंबर के दौरान देश में करीब 6.4 करोड रुटन स्टील की खपत होई है जो पिछले साल की समान अबदी के मुकाबले 15 अफीस से जादा ह से बात से ही देश में स्टील की खपत में इजाफा हुआ है वितवर्श 21-22 के दौरण देश में प्रतिव एक्ती स्टील की खपत का अकला 77 किलो था जो 22-23 में बलकर 87 किलो हो गया है इस साल इस से ज़्यादा भी बढ़ोतरी होने की संभावना है शोशाल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म एक्स अपने यूजर के लिए वीडियो और वाइस कॉलिंग की सुविधा शुरू करने जा रहा है कई उजर के पार इसको लेकर नोटिफिकेशन आना शुरू हो गए और कंपनी जल्दी वीडियो और वाइस कॉल की सुविधा लांच करने की घोशना कर सक होता है सर क्या कोई टिपनी आपकी एक्स को लेकर नई ख़बर है काफी समय से लनमस के कहते रहें कि वो अपने एक्स प्लेटफॉर्म को धीमे धीमे जो की पुराना ट्विटर था उसे धीमे धीमे एक कॉलिंग और चाटिंग अपने में बदल देंगे क्यों कि अभी तक क आईकॉन मिलेंगे जिनने प्रिस करके कि उन लोगों से बात की जा सकेगी जो एक्स पर आपके साथ जुड़े हुए हैं ट्विटर यानि पुराना ट्विटर और एक्स आज का एक्स एलन मस्क के लिए मुनाफ़े के लिहास से काफी बड़ी चुनोती बन गया है और ये ब भी बड़ा बाजार है चैट एपस का और वीडियो कॉलिंग और वाइस कॉलिंग अपस का इनके बीच में किसे जगा बना पाता है कर पाता है सरवाश शुक्रिया शो में जोड़ने के लिए आप लोग का भी शुक्रिया मनी सेंटर देखने के लिए कल फिर आएंगे नया संसकान लेक लिए आप बने रहें मनी नाइन के साथ नमस्कार जुक जुक झालोगक का वाएंगे नहां के लिए क्मेट अठीब हो